दोस्तों आज हमारे स्टूडियो में दो बहुत ही खूबसूरत चहरे हैं बहुत ही खूबसूरत अक्टर्स है और कुछ नहीं तो 3G फिल्म देखने में बहुत मज़ा आएगा रखरो प्रेंस दो अखिथे खूबस क्षा निवन्यारिा सव्स्तरा विस्ती तो 5 फ्र से बिल्स प्राइटन अंट्लूडफ केश सोर तो HA& वोल क्योंकि आपके अलग-अलग shades दिखने मिलते हैं, sometimes you are so good to her and sometimes you are so wicked to her. ये एक psychological horror है, suspense है, thrill है, जाहिर बात है कि एक couple Fiji में है, तो romance होगा ही, तो ये सारे shades आप एक ही film में देखेंगे, एक नचल में अगर आपसे मैं कहनी कहूं, तो कहानी है, एक लड़के की Sam है उसका नाम, टेलेकॉम इंडस्ट्री को बिलॉंग करता है, फीजी आइलेंस पहुंचता है अपनी गर्फरेंड के साथ, अज़ा कि अपनी फीजी जाता है अपनी गर्फरेंड के साथ समय बिताने, तो जब फीजी पहुंचता है तब उसका मोबाइल खो जाता है, अपने लिए एक सेकेंड एंड फोन खरीदता है और फिर अजीब औ गरीब किसम की MMS आने लगते हैं, 3G एक्टिवेट करता है क्योंके आज 3G का समय है, इसले टाइटल 3G, और उन MMS की वज़े से क्या-क्या घटनाएं घटती हैं वो फिल्म है, और क्या बदलाव इन कारेक्टर्स में वो MMS की वज़े से क्या बदलाव आता है, वो ये फिल्म है, मुझ में भी बहुत बड़ा प्रश्ण चिन था कि जब मैं कहानी पढ़ रहा था कि ये, क्या ये पागल है, क्या ये स्किजोफ्रेनिक है, क्या ये एक स्प्लिट पस्नालिटी है, क्या एक वैंपायर है, मगर वो सस्पेंस है, तो जब फिल्म में, जब मैंने भी देखा, जब मैं पढ़ रहा था, तब मुझे भी वो सस्पेंस इन में, रिवील हुआ, जी हाँ, ओकी, इन्होंने कहा कि पीजी में, अगर हम लड़का-लड़की है तो जाहर है, रोमैंस तो होगा ही, तो अब फिल्म को थोड़ी देर भूल जाते हैं, और रियल लाइफ में आ जाते हैं, रियल लाइफ में भी लड़का-लड़की थे, तो कितना रोमैंस हुआ, आए दिन हम पेपरों में पढ़ते हैं, हम भी बहुत पढ़ते थे, काफी हसते थे पढ़कर, आए जिए बहुत वहाते हैं, वहाल है भी आएफ सब्सक्राइब, पढ़ते हैं, रिखे कोनी कि यह उनका लुगते हैं, रिखे देदेश लगे रिखने में लुगते हैं, क्यात है, करें अब आएफनी में एक्स्पेक्टत था, प्रमोशन और पुब्लिसिटी आफील और शायद बस एक स्पेकुलेशन है और अच्छा यह दो फिल्म कर रहे हैं साथ में अच्छा सिंगल है तरल लिन के बारे में लगते है अच्छा नहीं ही हो रहा है इस पर दो प्रफ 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 दो प्रफ दो अच्छा बोरा लगता है जब कभी-कभी ऑख़डनेस आजाती है अच्छा नहीं पता था क्या है सच्छाई प्रफ परेंस भी इंवल्ड होते हैं वी पड़ते हैं फैमली जब हमारे करीभी लोगों की कभी-कभी सेंटिमें इस अच्छाब होते हैं तब उस समय मैं भी मैंने कहा कि चलो ठीक है होने दो यू तो इन यू तो फिल्म हो रही है फिल्म के बारे में लिख रहे हैं तो जितनी पॉलिसिटी हो रही है और मुष्की हो रही है तो अच्छी है जितनों को लिखना है हाँ, दुख तब हुआ जब वो हाथ से निकल गया और जब परसनल लाइफ में कुछ ज़्यादा इन्वाल्मेंट आने लगी इन अच्छी सेट के वन देरोट बाट पारेंस वन देरोट बाट बाट सम्थिंग आपकी पहली फिल्म जननत उसमें आप चमकी थी फिर एक लॉंग अपसंस ऐसा क्यों यूश्ट विन फ्लुडड़ विद विद आप निकाम भी अच्छा किया था सब्सक्सेस्फुल हुई थी यहां पर सब कुछ निर्भर है अगर फिल्म सक्सेस्फुल होती है सब्सक्राइब को बहुत सारा काम दे जाता है तो वाइज थी जननत उसमें फिल्म सी तो उस वक्त मुझे हिट और फ्लॉप का मेने नी पता था रवी आफा किमने के मैं फिल्म कि है और लोग देखें है तो अब अबने पार फिल्म Sonra देुझा अब आवश है डिस लिए टमराया कारी हिए खुला उसम अठीं है तो रही हम देखब ऐस आदा तो ये नहीं पता था कि I should not let go of this opportunity and just stay here now. But still, what I really like is that Jannat is something that has stayed in people's heart. आज भी लोग मुझे जोया के नाम से बलाते हैं, wherever I go. So, that's a good feeling and I just hope that everyone should feel that. You come from a film family. For you, getting into films must have been easy. We are just going down memory lane. Not at all actually. क्यों? Not at all. क्योंके हर किसी को ये लग रहा था कि Mukesh का पोता है, Nitin Mukesh का बेटा है, तो जाहर बात है कि सिंगर बनेगा. अब जब हर किसी के पास गया मिलने, तो मिल तो लेते है, Nitin का बेटा है, Mukesh जी का पोता है, मगर काम देने के लिए, जब मैं मांगता काम तो अच्छा, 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 तो कोई फिल्म हो नही रहा है, But you were a good looking guy, so that should have been easy, na? मुझे अमैशा लुक्स के ओपर, I didn't want to play on the looks only. But you couldn't camouflage your looks, और बने पूझा अच्छा, अच्छा, जो है, वो तो है. No, but I didn't want to, I purposely also didn't want to do a film which is only about a good looking guy running around trees, etc. I mean, I wanted people to take me seriously as an actor. So in fact, not many people know this, but Jamu Sugand then finally met me and offered me two films on the same day and he offered me Janethu ya Janena and Johnny Gattar and I went back home and I read Johnny Gattar and I went back to him and I was like I really want to do Johnny Gattar and he's like I really thought you would want to do Johnny Gattar now it's time for you to go and convince Sriram Rakhon so I went and I did that you said that people thought that Mukesh is a grandson Nitin Mukesh is a son so you are not a singer not a singer but you should sit in the back but a singer is also this so let's go then this film is Gattariji's song and you will sing along with her but you will also sing along with her wow oh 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 वोओ, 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 lovely, very nice. You are a trained singer? No, I am not trained yet. ये पहली बार आपने गाया है? मतलब मझे गाने का बच्पन से शौक था, और सिर्फ गाने का है नहीं, सुनने का भी, I just love music and it makes me very happy. and I always sing in the bathroom, when I hear a song and then I try to sing to learn, and when I am able to crack it, I get a lot of happiness with you. So there is a vision singer in you, definitely? So I always love singing and I always sing in sets as a song. We just didn't have chance to get to the show and. Yes, the fact I was gonna say. Where I go to the shoot and when it's 35-45 days, I always keep taking my keyboard and I always take my keyboard. I am a pianist also. तो एक समय ऐसा था और सोनल उसी फ्लोर पे थी और कहीं जा रही थी and I was playing the piano and she came and she just started singing and I was playing the keyboard and I said wow man she's got a terrific voice. फिल्म में कितने गाने हैं? फिल्म में करीबन तीन गाने हैं और एक instrumental है जो की फिल्म का थीम है. You said right in the beginning you said I did not just want to be a good looking hero who runs around the trees. इस फिल्म में Fijian trees के इर्द गुमे हैं पलोगे? जी नहीं वहां पे कोई पेड ही नहीं था अब Fijian sapo के इर्द गुमे हैं वो फी पॉसनस जो और नहीं बाद में बताया गया था oh my god you know what I have to tell you what was more scary? picturizing the song or singing the song? I think singing the song singing the song? no picturizing the song that too later when we were because I do not fear from the song I love snakes in fact huh? इस तापो से डर ही अँगा? जी अँगा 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 आपके ब्रेव कोशो करी आपके ब्रेव होगे बताया है उस समें पुंगी बजे एकी उस वाक नील भी बिलकुल खुश थे बिकुल हमें बोला था कि इस नॉन-Poisonous snakes पुम्तिन अँगा से नॉन-Poisonous snakes बड़ के इस नॉन-Poisonous snakes उस अँगा बढ़ निकलना था इसलिएक था था कि इन्हें और मुझे पानी से बाहर निकलना था तो और रखी दीप तक जाना था क्यूकिस अनलाइट वहां पर पढ़ रही थी तक मने पूछा किसाब अन्हेख इता हमें रहा हमें? आप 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 थेहसे तान्हेशु को स्वाइखनश आप हामेगे, टो यहाओ सीपि करते है। खीड है भात डूचेल से लिकाल वफ़्चेजरी — जितने they are the world's most poisonous water snakes the black and white one the black and white striped ones that was scary you know swimming well I didn't know swimming I learned swimming for three years I was actually I was hydrophobic but when I was told you know when I heard the narration the first thing I told my directors that I can't swim they said then you can't do this and there's a lot of underwater sequences that we've action sequences that we have in the film so if swimming also like it's a special kind of a thing that you have to be under the like underwater so I yeah I fought my action sequence for which the body has to be submerged for quite some time oh my god so for that you have to go through a certain training process and it's not eight or nine feet where your your pressures are normal yeah you know it's way below that like 18 to 20 feet so you have to train yourself and get yourself accustomized to the water and the surrounding and the pressure so initially I was also skeptical because it's not it's not something that I was confident of Sonal pulling off because she's just learned how to swim correct but she was strong why that's really brave but I was very scared every time I went into the water I'm not gonna lie but the good thing was that we had a very good team around us and they were just like few feet away so it was fine 3G shooting and was it a start to finish film or a start to finish we definitely wanted to make sure that the budget of the film is in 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 its place and how much is the budget of the film I am not sure but I don't think it's pushing over six and a half seven crores and just me say Fiji government bhi subsidy they would also yes and you know so it's a it's a very tight budget film but at the same time the film is looking extremely lavish that's because I think Keko Naka Haran so the DOP of the film we shot the film I think non-stop for 40 40 days okay yeah so it was one schedule start to finish and no patchwork nothing no patchwork no that's strange yeah normally every film has you know exactly so credit director to do camera man or lead players exactly you are so good at your work no but I I think a lot of credit goes to Shantanu and Shishak they were so well prepared they were very well planned very clear in what they wanted the entire team was was very clear of what they wanted you know perfect shots perfect cutaways everything and horror as a genre you like seeing horror films oh I love watching horror films I think all horror films I have seen all horror films I have seen, now I have forgotten too much but since I was in my childhood snakes and how that is snakes and the other horror films I thought was so shocked I never used to miss any of those तो नागिन नागिन, नागिन, तुम मेरे हो, all those films I have seen, I don't even remember the stories now. The fact that you remember तुम मेरे हो, is very creditable, exactly. यूई जूई चाला अठाफर्वाश। जूई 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 चालाप थारि तर्भाश। तो अजूई लवड़ी फिल्म, actually. यहा, sorry, you? कि यह दो मैं लॉड शुल फिल्म का इतना शॉक है तो इस भी मुंट फिल्मा इस वो ऑफ वे नुड था या फिल्म इर फिल्म ढप्र शॉड नेफ्ट विल्म ए फार्ट एल्लै नेफिके एक उड्र में बेस थे तो दोस्तों यह थी लीड पैर ऑफ 3G इसके प्रोमोस आपको भी पसंद आया होंगे क्योंकि हमें तो बहुत पसंद आया है है और कुछ प्रोमोस कुछ ट्रेलर्स ऐसे होते हैं जिन्हें देखकर आपको ऐसे लगता कि यह फिल्म तो देखनी है वेल 3G के प्रोमोस में वो जादू है definitely मुझे तो ऐसे लग रहा है कि मुझे यह फिल्म जल से जल देखनी है I'm sure you must be feeling the same तो आपको पता है इस शुक्रबार को या इस weekend को आपको क्या करना है head to a cinema screening 3G, get scared, come out and spread the word that you have got scared Friends, आज के लिए बस इतना ही